Hello students, welcome to upciss। O level series का Lecture 19 है और यहाँ पर आज का हमारा टॉपिक है html forms, जिसके बारे में हम पूरा कंप्लीट देखेंगे। और html forms क्या होते हैं, तो वैसे तो आपको पता होगा कि फॉर्म्स क्या होते हैं, ठीक है। html forms का मतलब कि जो आप वेबसाइट पर फॉर्म वगैरह फिल करते हैं तो वो फॉर्म कैसे डिज़ाइन किए जाते हैं और उसमें कौन-कौन सी चीज़ें होती हैं, वो सारी चीज़ें आती हैं। तो एक फॉर्म पहले आपको हम एक दिखा देते हैं डेमो के लिए, ताकि आपको बेटर समझ में आए कि एक्चुअली में html form क्या है और उसे हम कैसे डिज़ाइन करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर एक वेबसाइट हम ओपन करते हैं एन डी एस क्लासेस, और यहाँ पर चलते हैं न्यू स्टूडेंट में। तो यहाँ पर न्यू स्टूडेंट में ये यहाँ पर आप देखेंगे कि ये एक फॉर्म है और इस फॉर्म में यहाँ पर कुछ एलिमेंट दिए गए हैं। जैसे कि यहाँ पर ये ड्रॉप डाउन लिस्ट है, आप यहाँ से कोई भी ब्रांच सेलेक्ट करेंगे, इसमें आप नेम डालेंगे, यहाँ पर भी आप क्लास सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। और यहाँ पर आपको ईमेल आईडी डालनी होगी, कॉन्टैक्ट नंबर डालना होगा, इसमें यहाँ पर आप जो है कॉन्टैक्ट नंबर अपना डालेंगे और बाकी यहाँ पर ये एड्रेस डाल करके आप सबमिट करेंगे। तो जैसे ही आप यहाँ पर सबमिट करते हैं, आपकी सारी डिटेल जो है वो डेटाबेस में स्टोर हो जाती है, ठीक है। तो डेटाबेस में जब स्टोर होती है वहाँ पर तो हालांकि पीएचपी और माई एस क्यू एल डेटाबेस का यूज़ किया जाता है, लेकिन इस html form को जब हम डिज़ाइन करेंगे, यानी आपके सामने जो फॉर्म दिखाई दे रहा है, तो इसको डिज़ाइन करना वो हम html से देखेंगे कि किस तरह से डिज़ाइन किया जाता है। और इस फॉर्म को डिज़ाइन करने में html और सीएसएस दोनों की ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर अगर हम सिर्फ html से इसको डिज़ाइन करेंगे तो बेटर नहीं डिज़ाइन होगा, उसकी डिज़ाइनिंग स्टाइलिंग के लिए हमें सीएसएस का यूज़ करना पड़ेगा, ठीक है। तो फिलहाल अभी तो हम html से ही देखेंगे कैसे डिज़ाइन करना है, क्योंकि हमें पहले समझना है कि ड्रॉप डाउन बनाने के लिए क्या करते हैं, नेम इनपुट लेना हो, ईमेल आईडी इनपुट लेनी हो तो उसके लिए कौन से फील्ड लगाते हैं, ये सारी चीज़ें देखनी है। और डिज़ाइनिंग तो हम बाद में देखेंगे जब सीएसएस पढ़ेंगे, ठीक है। तो आपको ये आइडिया लग गया होगा कि फॉर्म क्या होता है। अब इसको हम डिज़ाइन करते हैं, चलिए देखते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर बताया गया कि जब आपको एक फॉर्म बनाना होता है तो इस तरह से आपको एक form tag ओपन करना है और लास्ट में यहाँ पर आपको form tag क्लोज कर देना है। बीच में आपके जो फॉर्म में यूज कर रहे हैं एलिमेंट वो आपके होंगे फॉर्म एलिमेंट, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर आगे बढ़ते हैं और देखते हैं। तो यहाँ पर फॉर्म के जो एलिमेंट हैं वो सबसे पहला एलिमेंट तो आपका इनपुट ही होता है, ठीक है। इनपुट का मतलब ये होता है कि आप फॉर्म में जो भी लिख रहे हैं वो एक इनपुट होता है, ठीक है। आप अपना नेम डाल रहे हैं, डेट ऑफ बर्थ डाल रहे हैं, ईमेल आईडी डाल रहे हैं, कॉन्टैक्ट नंबर डाल रहे हैं या कुछ भी, तो वो क्या होता है, वो आपका एक इनपुट होता है जिसमें आप वहाँ पर कुछ ना कुछ टाइप करते हैं। और जब हम यहाँ पर इनपुट एलिमेंट का यूज करते हैं तो हमें एक बॉक्स मिलता है, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर सबसे पहले तो हम ओपन करते हैं अपनी नोटपैड की फाइल और इसको प्रैक्टिकली देखते हैं। तो यहाँ पर हम चलते हैं ऑनलाइन O level और ये index dot H T M L, इसे edit with notepad plus plus और यहाँ पर इसी को ओपन कर लेते हैं। तो ये इसका आउटपुट है और यहाँ पर हम एक काम करते हैं, इसको क्लीन कर लेते हैं थोड़ा सा, ठीक है। ये इतना क्लीन कर लिया और इसका जो अलाइन है वो सेंटर कर देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हमने इसका अलाइन सेंटर कर दिया और इसको हमने सेव किया। अब इसका आउटपुट आपको दिखाएं तो यहाँ पर सिर्फ आपको एक हेडिंग इस तरह से मिलेगी, ठीक है। अब यहाँ पर हम स्टार्ट करते हैं अपना form tag. तो यहाँ पर सबसे पहले हम form tag ओपन करेंगे इस तरह से फॉर्म, और यहाँ पर हम साथ ही साथ इसको क्लोज कर लेते हैं, ठीक है। और फिर यहाँ पर बीच में जाकर के एंटर करके यहाँ पर हम टैब बटन से आएंगे, ठीक है। अब यहाँ पर हमने फॉर्म जो है वो ओपन तो कर दिया, लेकिन इसके बीच में हमें क्या-क्या इनपुट लेना है वो चीज़ें यहाँ पर हम डालेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर हम इनपुट के बारे में देखते हैं। तो यहाँ पर हम अगर इनपुट का यूज करते हैं, ठीक है, सिर्फ यहाँ पर हमने इनपुट लिखा और इसे हम सेव करते हैं और चलते हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर अभी आप देखेंगे कि यहाँ पर एक फील्ड देखिए आ चुकी है, ये यहाँ पर आप देख सकते हैं, ठीक है, ये एक फील्ड आ गई है और यहाँ पर आप इसमें कुछ भी इनपुट में टाइप कर सकते हैं, कुछ भी टाइप कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर देखिए हमने कुछ भी अभी नहीं दिया था, ठीक है। अगर आप कुछ भी यहाँ पर इनपुट टाइप नहीं देते हैं तो वो टाइप जो उसका बाय डिफॉल्ट होता है टेक्स्ट, वो ऑटोमेटिक ले लेता है, ठीक है। बाय डिफॉल्ट जो टाइप होता है वो टेक्स्ट होता है, किसका, इनपुट का। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है, ठीक है। इनपुट क्या है आपका, टैग है, टाइप क्या है आपका, एट्रीब्यूट है, और टेक्स्ट क्या है, ये आपका जो है टाइप होता है, ठीक है। मतलब एक वैल्यू हो गई टाइप के लिए, समझ गए होंगे आई थिंक। तो इस तरह से इसकी कई सारी वैल्यू होती हैं जिनके बारे में हम आगे देखेंगे। फिलहाल अभी तो यहाँ पर हम लगाते हैं इनपुट टाइप टेक्स्ट, ठीक है। तो यहाँ पर हम लगाते हैं type is equal to text, ठीक है। तो ये इसको पता चलता है कि ये टेक्स्ट है और इसमें जो इनपुट लिया जाएगा वो टेक्स्ट लिया जाएगा, ठीक है। टेक्स्ट के अंतर्गत सारी चीज़ें आ जाती हैं, आप इसमें अल्फ़ाबेट, नंबर, सिंबल कुछ भी यूज कर सकते हैं। ये सब चीज़ें जो है वो टेक्स्ट के अंतर्गत आती हैं, ठीक है। अब यहाँ पर हमने इनपुट टाइप टेक्स्ट डाल दिया और इसको हमने किया सेव और यहाँ पर रिफ्रेश करते हैं तो पता कैसे चलेगा कि इसमें हमें क्या भरना है, नेम भरना है, फादर नेम, एड्रेस, क्या चीज़ भरनी है, तो वो हम यहाँ पर फील्ड सेट लगाएंगे, ठीक है। उसके लिए यहाँ पर हम डायरेक्टली भी लिख सकते हैं, कई तरीके होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे नॉर्मल तरीका है, यहाँ पर आप डायरेक्टली लिख दें, इसमें आप अपना जो है वो नेम डालें, ठीक है, नेम इस तरह से बस। और इसको हमने किया सेव और चलते हैं यहाँ पर रिफ्रेश करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे नेम और इसके आगे यहाँ पर ये इनपुट टाइप इस तरह से आ जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर नेम और इसके सामने यहाँ पर ये इनपुट बॉक्स जो है वो आ जाता है इस तरीके से कुछ, ठीक है। और यहाँ पर अगर हम अलग अलग लाइन में चाहते हैं, हम चाहते हैं कि नेम और उसके नीचे यहाँ पर ये फील्ड आए, तो उसके लिए यहाँ पर हम नेम के आगे जो है यहाँ पर बी आर टैग दे देंगे, जैसा कि आपको पता है लाइन ब्रेक के लिए, ठीक है। तो इसको हमने सेव किया और यहाँ पर रिफ्रेश, तो आप देखेंगे कि नेम और यहाँ पर ये फील्ड। इसी तरह से आप लास्ट नेम, कॉन्टैक्ट नंबर जो भी यहाँ पर लेना चाहते हैं, आपको फॉर्म के अंदर ही यहाँ पर वो चीज़ें लगा देनी होंगी, पेस्ट और फिर उसके बाद पेस्ट, ठीक है। तो यहाँ पर नेम के बाद आप क्या लेना चाहते हैं, नेम के बाद मान लीजिए हम लेना चाहते हैं लास्ट नेम या फादर नेम, ठीक है, फादर नेम, और फिर उसके बाद यहाँ पर मान लेते हैं कॉन्टैक्ट नंबर लेना है, ठीक है। तो यहाँ पर हमने कॉन्टैक्ट नंबर ले लिया, ठीक है, कॉन्टैक्ट। और यहाँ पर टाइप जो है वो तीनों में टेक्स्ट ही होगा, ठीक है, इस चीज़ का ध्यान रखना है, टाइप जो है ये टेक्स्ट ही होगा। अभी हम बहुत ही सिंपल तरीके से बता रहे हैं, मतलब बिल्कुल स्टार्टिंग से ईजी। अभी इसमें बहुत सारे एट्रीब्यूट यूज करना बाकी है। और इसको हमने किया सेव और अब चलते हैं यहाँ पर रिफ्रेश करेंगे, ठीक है। तो आप देखेंगे कि नेम, फादर नेम, कॉन्टैक्ट, तो यहाँ पर ये इस तरह से इसलिए आ रहा है क्योंकि यहाँ पर हमने बी आर यानी कि लाइन ब्रेक नहीं दिया है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि हमने इसमें बी आर यानी ब्रेक टैग दिया था, लेकिन यहाँ पर हमने इसको बी आर नहीं दिया, इसको भी हमें बी आर यहाँ पर देना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पर भी हमने बी आर दे दिया और यहाँ पर और इसे हमने कॉपी किया और यहाँ पर भी पेस्ट, ठीक है।
और यहाँ पर भी पेस्ट, सेव। और अब चलते हैं यहाँ पर रिफ्रेश करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे कि नेम, फादर नेम और यहाँ पर ये कॉन्टैक्ट, तीनों फील्ड यहाँ पर इस तरह से आ चुकी है, ठीक है। तो इस तरह से यहाँ पर हम फॉर्म जो है वो बनाते हैं। बहुत ही बेसिक सा सिंपल फॉर्म है, ठीक है। इसमें भी बहुत सारे एलिमेंट यूज करना बाकी है जो हम धीरे धीरे आगे देखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर भी वही चीज़ है, आप देख सकते हैं फर्स्ट नेम और यहाँ पर लास्ट नेम लिया गया है, इनपुट टाइप टेक्स्ट और इसका नेम जो होता है इसको समझ लेते हैं क्या होता है। देखिए यहाँ पर अभी यहाँ पर हमें तो यहाँ पर ब्राउज़र में दिखाई दे रहा है कि हाँ इसमें नेम फिल करना है, इसमें फादर नेम फिल करना और इसमें कॉन्टैक्ट नंबर फिल करना है, लेकिन ये चीज़ ब्राउज़र को कैसे पता चलेगी, यानी कि जब फॉर्म सबमिट किया जाएगा तो जब डेटा आपका स्टोर होगा तो वो कैसे पता चलेगा कि इस यहाँ पर इस वाले जो इनपुट फील्ड में आ रहा है वो नेम आ रहा है, यहाँ पर आपका फादर नेम आ रहा है और यहाँ पर आपका कॉन्टैक्ट नंबर आ रहा है। तो उसके लिए यहाँ पर हमें हर फील्ड का यहाँ पर नेम सेट करना होता है इसी में, जब जब यहाँ पर हम इनपुट लेवल लगाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हमें यहाँ पर टाइप करना है name is equal to double quote के अंदर इसका नेम बताना होगा कि मतलब इसमें किस टाइप का टेक्स्ट आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर इसमें क्या आ रहा है, आपका नेम आ रहा है, तो यहाँ पर नेम लिख देंगे या फिर हम इसमें फुल नेम लिख सकते हैं, ठीक है। फुल नेम जो भी लिखना चाहें यहाँ पर हम उसका जो भी नाम देना चाहें दे सकते हैं। और फिर ये एक वेरिएबल की तरह काम करता है जब हम प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का यूज करके इस डेटा को रिसीव करेंगे, ठीक है। जैसा कि हमने बताया कि अभी हम सिर्फ HTML और सीएसएस से फॉर्म को डिज़ाइन करेंगे। फॉर्म को डिज़ाइन करने के बाद में इस फॉर्म को, इस फॉर्म को जब हम सबमिट करेंगे, सबमिट बटन पर क्लिक करके, तो ये जब डेटा स्टोर होता है, ठीक है, ये जब डेटा आपका डेटाबेस में स्टोर होता है तो वहाँ पर आपका programming language plus MySQL database का यूज़ किया जाएगा या डेटाबेस और भी दूसरे होते हैं। फिलहाल जब ये प्रोसेस होगी तो वहाँ पर हमें इन नेम की ज़रूरत पड़ती है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर ये नेम एक वेरिएबल की तरह काम करते हैं। जब आपका डेटा सबमिट होता है तो वो डेटा यहाँ पर इसी नेम के वेरिएबल में स्टोर होकर के प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के थ्रू डेटाबेस में स्टोर किया जाता है, ठीक है। अभी इसको हम आपको दिखा देंगे, ठीक है, ये कैसे प्रॉपर काम करता है। हाँ, फिलहाल यहाँ पर इसका नेम यहाँ पर सेट करते हैं, name is equal to double quote के अंदर इसका जैसे फादर नेम है तो यहाँ पर हमने इसको कर दिया एफ नेम, एफ नेम यानी कि फादर नेम अपने हिसाब से, ठीक है। और यहाँ पर इसी तरह से हमने इसको किया फिर से एक बार कॉपी और यहाँ पर पेस्ट, ठीक है। और इसका यहाँ पर हम नेम रख देते हैं कॉन्टैक्ट, ठीक है। तो कौन भी रख सकते हैं या फिर पूरा रख देते हैं, कॉन्टैक्ट ही रख देते हैं, या मोबाइल नंबर भी रख सकते हैं, ठीक है, जैसे एमओ रख दिया, कुछ भी। तो यहाँ पर बस हमें पता होना चाहिए, मतलब एक वेरिएबल, एक, एक ये जो आपके नेम है ये वेरिएबल की तरह काम करते हैं। तो अभी यहाँ पर बहुत ही सिंपल है, यहाँ पर आप नेम की जगह, फादर नेम की जगह, कॉन्टैक्ट नंबर की जगह जो भी आप लेवल बनाना चाहते हैं वो बना सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। कोई ज़रूरी नहीं कि यहाँ पर आपने एम ओ यानी मोबाइल लिखा है तो आपको यहाँ पर भी वही चीज़ लिखनी नहीं। ये जो आपका फील्ड यहाँ पर लेवल बनाए गए हैं ये यूज़र के लिए हैं, बाकी यहाँ पर आप अपने हिसाब से नेम उनका रख सकते हैं, लेकिन ये इंपॉर्टेंट है नेम रखना, ठीक है। तो यहाँ पर हमने इसको दे दिया और इसको हमने किया सेव और अब चलते हैं रिफ्रेश करते हैं तो कोई यहाँ पर आपको आउटपुट जो है वो चेंज नहीं मिलेगा, क्योंकि ये जो है ये सिर्फ एक वेरिएबल है जो डेटाबेस को स्टोर करेगा, ठीक है। चलिए यहाँ पर तो हमने तीनों फील्ड ले ली। अब यहाँ पर हम सबमिट बटन जो है वो इंसर्ट करते हैं। वो कैसे करेंगे, आगे बढ़ते हैं। देखिए सबमिट बटन लगाने से पहले यहाँ पर रेडियो बटन के बारे में देखते हैं कि क्या होता है, ठीक है। रेडियो बटन जो कि ऑप्शनल बटन होती हैं, ठीक है, आपको पता होगा मेल, फीमेल और अदर। जैसे यहाँ पर मेल, फीमेल और अदर है, तो इसमें क्या होता है कि इसमें आप इन तीनों में से कोई एक वैल्यू सेलेक्ट कर सकते हैं और उन्हें हमें चेक करना होता है, ठीक है, मतलब उसे केवल टिक करना होता है। तो उसके लिए यहाँ पर हम यूज करते हैं टाइप में यहाँ पर केवल चेंज कर देते हैं रेडियो, बस इतना ही। इनपुट वही रहेगा, टाइप में केवल हम टेक्स्ट की जगह रेडियो कर देंगे और बस ये आपका रेडियो बटन बन जाएगा। कैसे, चलिए इसको भी देख लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम चलते हैं इसी में और यहाँ पर हम टाइप करते हैं जेंडर, ठीक है। तो यहाँ पर हमने जेंडर टाइप किया और इसको हम बी आर यानी ब्रेक देते हैं, ठीक है, बी आर दे दिया और फिर उसके बाद यहाँ पर हमने इसको स्पेस कर देते हैं, ठीक है। और फिर यहाँ पर एंटर किया। अब यहाँ पर हम फील्ड बनाएंगे इनपुट, ठीक है, इनपुट, और फिर उसके बाद इसमें टाइप बताएंगे इसका। सबसे पहले तो type is equal to double quote के अंदर यहाँ पर इसका टाइप आपका होगा रेडियो बटन, ठीक है, ठीक है। तो यहाँ पर हमने टाइप इसका जो है वो रेडियो सेट कर दिया और यहाँ पर इसका जो नेम है वो यहाँ पर हम सेट कर देते हैं, name is equal to double quote के अंदर इसका जो नेम होगा वो जेंडर ही होगा, ठीक है। मतलब इसका नाम हम शॉर्ट में जेंडर रख सकते, मतलब जी ई एन रख सकते हैं या पूरा इसका जेंडर रख दें, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ठीक है। तो यहाँ पर हमने इसको जेंडर बना दिया और यहाँ पर रेडियो बटन तो जनरेट होगा, लेकिन यहाँ पर दिखाना क्या चाहिए आपको, वहाँ पर मतलब इसमें भी तो दिखाना पड़ेगा, तो यहाँ पर वही चीज़ हम डाल देंगे मेल, ठीक है। यहाँ पर हम क्या डालेंगे, मेल, ठीक है। तो यहाँ पर हमने मेल कर दिया और दूसरी यहाँ पर फिर इसी तरह से इनपुट फील्ड बनाएंगे। तो यहाँ पर हमें पहले तो बी आर टैग देना है ताकि लाइन जो है वो ब्रेक हो जाए, और उसके बाद फिर दूसरी बार इनपुट, ठीक है, इनपुट, और यहाँ पर हमने एंगल ब्रैकेट नहीं लगाया, इसको लगा लेते हैं। और फिर हम इस इसी को कॉपी कर लेते हैं, ठीक है। इसको हमने किया कॉपी और इसी को यहाँ पर करते हैं पेस्ट और एक बार और पेस्ट, ठीक है। आप चाहें तो दो ही रख सकते हैं, सिर्फ मेल और फीमेल, कोई ज़रूरी नहीं कि आप तीन रखें, ठीक है। और यहाँ पर ये रेडियो बटन जो है वो सिर्फ मेल या फीमेल के लिए ही ये नहीं यूज किए जाते, आप रेडियो बटन कहीं भी यूज कर सकते हैं। जैसे आपने कोई एक फॉर्म बनाया है, वहाँ पर आपको एक हिंदी लैंग्वेज है और एक इंग्लिश लैंग्वेज है, उसमें से आपको सिर्फ एक ही चूज करवाना है, तो वहाँ पर भी आप रेडियो बटन का यूज कर सकते हैं। वहाँ पर आप सिर्फ दो फील्ड लगाइए और यहाँ पर आपको एक लैंग्वेज हिंदी और दूसरी यहाँ पर इंग्लिश, ठीक है। या और ज़्यादा चाहते हैं तो हिंदी इंग्लिश जो भी है, गुजराती मराठी, और यहाँ पर नेम जो है वो यहाँ पर आपको रखने होंगे, ठीक है। और नेम जो यहाँ पर होते हैं वो सेम रखने होते हैं, इसको ध्यान रखना आपको, ठीक है। इस बात का आपको ध्यान रखना है, अभी इसके बारे में हम बता देंगे, ठीक है, इसको प्रैक्टिकली। फिलहाल तो यहाँ पर मेल फीमेल और इसको कर देते हैं यहाँ पर अदर, तो यहाँ पर हमने इसको अदर कर दिया। चलिए इसको सेव करते हैं और सबसे पहले इसका आउटपुट देखते हैं क्या आ रहा है। तो यहाँ पर आप देखेंगे जेंडर और फिर उसके बाद मेल फीमेल और अदर, और यहाँ पर देखिए अभी कोई भी बॉक्स चेक नहीं है, और जब हम यहाँ पर चेक करते हैं तब ये चेक होता है मेल, और मेल को नहीं चेक करना है तो फीमेल, वरना अदर को, ठीक है। तो इस तरह से यहाँ पर अगर हम मान लेते हैं यहाँ पर अदर पे टिक लगा हुआ है, जैसे यहाँ पर हम मेल के ऊपर टिक करते हैं ये ऑटोमेटिक अदर से जो है वो टिक हट जाता है, यानी चेक बॉक्स हट जाता है। ऐसा क्यों हो रहा है? तो वो इस वजह से हो रहा है क्योंकि इन तीनों को हमने क्या कर दिया, ग्रुप बना दिया। ग्रुप कैसे बन गया? तो तीनों का नाम यहाँ पर हमने जेंडर रख दिया है, इस वजह से ये तीनों क्या हो गए, ग्रुप हो गए आपस में, और तीनों ये रेडियो बटन है। अगर यहाँ पर हम नेम चेंज कर दें, जैसे इसमें से हमने यहाँ पर आर हटा दिया और यहाँ पर हमने ई हटा दिया, तो आप देखेंगे कि इन तीनों का जो नेम है वो डिफरेंट है। ध्यान देना इस बात का, तीनों का नेम जो है वो डिफरेंट है। अब इसको सेव करते हैं और अब चलते हैं यहाँ पर रिफ्रेश करेंगे तो आप देखेंगे कि यहाँ पर इनको तीनों को चेक कर पाएंगे, ठीक है, क्योंकि ये ग्रुप ही नहीं बना। आप यहाँ पर ये तीनों मतलब चेक हैं, ठीक है। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि अगर यहाँ पर आप रेडियो बटन इस टाइप से यूज़ करना चाहते हैं ऑप्शनल, तो उसके लिए यहाँ पर आपको जो है ग्रुप बनाना है, और ग्रुप इस तरह से बनते हैं, तीनों का जो नेम होगा वो सेम होना चाहिए, ग्रुप ऑटोमेटिक बन जाएगा, ठीक है। चलिए यहाँ पर फिर से रिफ्रेश करते हैं तो यहाँ पर आप देखेंगे कि ये इस तरह से हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर एक चीज़ और है कि इसमें देखिए कोई भी बॉक्स ऑटोमेटिक चेक नहीं आ रहा। आप चाहते हैं कि जो मेल है वो ऑटोमेटिक चेक रहे, ठीक है, बाद में कोई अगर चाहे तो उसको फीमेल या फिर अदर कर सकता है, ठीक है। तो उसके लिए हमें क्या करना होगा, यहाँ पर किसी एक वैल्यू को चेक्ड करना होगा। जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर ये जो चेक्ड एट्रीब्यूट है इसे आपको यूज करना है, तो यहाँ पर इसे हम कॉपी कर लेते हैं। और आप अगर यहाँ पर मेल में यहाँ पर इसको पेस्ट करते हैं, सिर्फ आपको चेक्ड लिखना है बस और कुछ नहीं। और इसको हमने किया सेव और यहाँ पर चलते हैं रिफ्रेश, तो आप देखेंगे कि मेल जो है वो ऑटोमेटिक चेक्ड होगा। बाकी आप इसमें चाहें तो बाद में चेंज कर सकते हैं, या फिर यहाँ पर आप मेल को नहीं बल्कि फीमेल को चेक्ड करवाना चाहते हैं तो फीमेल को करवा दें, यहाँ से मेल से हटा दें, ठीक है। मेल से हमने हटा दिया और इसको किया सेव, और आप चलते हैं यहाँ पर रिफ्रेश करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि फीमेल जो है ऑटोमेटिक चेक्ड आ रहा है, ठीक है। जैसे हमने रिफ्रेश किया फीमेल चेक्ड आ रहा है, अदर पे लगाया फिर रिफ्रेश किया फिर भी फीमेल आ रहा है। तो समझ गए होंगे आई थिंक। तो यहाँ पर रेडियो बटन का यूज़ हम इस तरह से करते हैं, ठीक है। बाकी इनको हम आगे डिटेल में और भी देखेंगे एक दो बार, क्योंकि सीएसएस पढ़ेंगे तो आपका फिर से ये सारी चीज़ें यूज होंगी, ठीक है। तो फिलहाल तो समझ आ रहा होगा क्योंकि काफ़ी सिंपल है। form tag ओपन किया, क्लोज किया और इनपुट लेवल बना लिए। टाइप अगर टेक्स्ट रखोगे तो एक आपको टेक्स्ट बॉक्स मिलेगा जिसमें आप कुछ भी लिख सकते हो, वो उसकी वैल्यू होती है। और अगर आपने रेडियो बटन रखा है तो आपकी जो वैल्यू होती है वो आपकी यहाँ पर देखिए वैल्यू एट्रीब्यूट है यहाँ पर दिया गया है, ये भी ज़रूरी है क्योंकि यहाँ पर हमें वैल्यू देनी होती है। जैसे यहाँ पर अगर आप इनपुट टाइप टेक्स्ट में वैल्यू नहीं देते, यहाँ पर देखिए ये जो आपका टाइप टेक्स्ट था तो इसके बीच में जो बॉक्स आपको मिलता है उस बॉक्स में आप जो टाइप करते हैं उसके लिए वही वैल्यू होती है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर जब हम इस तरह से रेडियो बटन बनाते हैं तो हमें सेट करना होता है कि किसकी क्या वैल्यू है। तो इसकी मेल वैल्यू है, इसकी फीमेल वैल्यू है और इसकी अदर वैल्यू है, ठीक है। तो यहाँ पर हमें वैल्यू एट्रीब्यूट का भी यूज करना होता है, तो इसी में हम यूज कर लेते हैं आगे value is equal to double quote के अंदर इसकी वैल्यू आप क्या रखना चाहते हैं, तो मेल, ठीक है, इसकी वैल्यू हम मेल रखना चाहते हैं, या शॉर्ट में रख सकते हैं, एम रख एम रख सकते हैं, ठीक है, जो भी है। और इसको हमने किया यहाँ से कॉपी बस हो गया सेव। और यहाँ पर रिफ्रेश करेंगे तो इसका भी आउटपुट आपको यहाँ पर दिखाई नहीं देगा, ठीक है। लेकिन जब आपका फॉर्म सबमिट होगा तो अगर आपने अदर को टिक कर रखे रखा हुआ है तो अदर की जो वैल्यू होती है वो वेरिएबल में स्टोर होगी। और अगर आपने फीमेल को यहाँ पर मतलब टिक करके रखा है तो फीमेल की वैल्यू जो है वो स्टोर की जाती है वेरिएबल में, ठीक है। तो आप समझ गए होंगे कि अगर आप यहाँ पर फीमेल को चेक करेंगे तो फीमेल वैल्यू जाएगी, मेल को चेक करेंगे तो मेल वैल्यू जाएगी। ये वैल्यू जो आपने यहाँ पर लिख रखी होगी, ठीक है, यही इसकी वैल्यू होती है। और यहाँ पर आपने जो इनपुट टाइप टेक्स्ट दिया है तो इसकी वैल्यू वही होगी जो वहाँ पर आप बॉक्स में टाइप करेंगे, ठीक है। लेकिन यहाँ पर नेम देना ज़रूरी है जैसा कि हमने बताया, ठीक है। चलिए तो यहाँ पर इतना हो गया, आगे बढ़ते हैं इसमें नोट्स में और देखते हैं आगे। उसके बाद है यहाँ पर सबमिट बटन, ठीक है। तो सबमिट बटन, तो जब तक आप सबमिट बटन नहीं लगाते तब तक आपका फॉर्म सबमिट ही नहीं होगा। तो सबमिट बटन के लिए भी सिंपली वही आपको इनपुट लेबल ही लगाना है, टाइप आपको सबमिट रख देना है बस, ठीक है। टाइप सबमिट और उसकी वैल्यू भी सबमिट ही होगी, ठीक है। बस इतना ही आपको लगाना है, आपका जो बटन है वो जनरेट हो जाएगा। तो यहाँ पर लास्ट में इनपुट बटन लगाते हैं, तो यहाँ पर लास्ट में लगाते हैं इनपुट लेवल, ठीक है, और टाइप सबमिट। तो यहाँ पर इनपुट और आपका जो टाइप होगा, ठीक है, type is equal to double quote के अंदर सबमिट, ठीक है। और फिर उसके बाद यहाँ पर आपको एंगल ब्रैकेट क्लोज कर देना है और इसे हम सेव करते हैं और चलते हैं यहाँ पर रिफ्रेश करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे कि एक सबमिट बटन भी यहाँ पर आ चुका है, ठीक है। अब यहाँ पर मान लेते हैं कोई नेम डालते हैं, यहाँ पर जैसे हमने नेम यहाँ पर डाल दिया जे के और फादर नेम यहाँ पर हमने डाल दिया वी पी वी, ठीक है। और यहाँ पर कॉन्टैक्ट नंबर कुछ भी डाल देते हैं और यहाँ पर हमने मेल को टिक किया, ठीक है। यहाँ पर हमने डिटेल डाली और जैसे ही यहाँ पर हम सबमिट करेंगे तो ये सारा जो रिकॉर्ड है वो आपका सबमिट हो जाता है। लेकिन ये सबमिट हुआ कहाँ, ठीक है। तो ये जो आपका रिकॉर्ड है वो सबमिट हुआ, ठीक है, लेकिन यहाँ पर हमने आ, कोई भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज या कोई भी डेटाबेस नहीं यूज किया है तो वो वहाँ पर स्टोर नहीं हुआ, ठीक है। यहाँ पर आप ऊपर यूआरएल में देख सकते हैं, यहाँ पर आप ध्यान से देखेंगे यूआरएल में, तो यहाँ पर ये यूआरएल में देखिए आपका पूरा डेटा दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर ये नेम इज इक्वल टू क्या है, जेके है, फिर उसके बाद एफ नेम यानी father name is equal to क्या है आपका वीपी है, फिर उसके बाद एमओ यानी कि आपका जो मोबाइल नंबर है वो इज इक्वल टू क्या है 544, और जेंडर क्या है आपका मेल है, और सबमिट क्या है मतलब सबमिट उसकी वैल्यू आई है, ठीक है। तो इस तरह से यहाँ पर आता है। तो यहाँ पर देखिए जो हमने नेम इसका रखा था, इसकी जो इसका जो हमने नेम रखा था यहाँ पर आपको दिखाते हैं, ठीक है। अभी हमने रिफ्रेश नहीं किया है, इसको हम छोटी स्क्रीन में कर लेते हैं, ठीक है। इसको छोटी स्क्रीन में करके फिर आपको दिखाते हैं। देखिए अब यहाँ पर आप मैच कीजिए, देखिए यहाँ पर ये जो आपका नेम है वो आपका ये नेम है और इसकी वैल्यू जेके जो है वो यहाँ पर हमने जो टाइप किया था वो इसकी वैल्यू यहाँ से आ रही है, ठीक है। तो ये आपका जो नेम है ये क्या हो गया, एक वेरिएबल का काम कर रहा है जिसमें यहाँ पर ये टाइप की गई वैल्यू जेके में स्टोर हो रही है। फिर उसके बाद एंड यानी कि और भी आपका डेटा है। फिर उसके बाद यहाँ पर एफ नेम है, तो जो यहाँ पर हमने एफ नेम रखा था वो आपका एफ नेम है और जो यहाँ पर हमने टाइप किया था वो आपका यहाँ पर आ रहा है वी पी वी। फिर उसके बाद एंड, और यहाँ पर हमने जो इसका नेम एम ओ रखा था वो यहाँ पर आपका एम ओ आ रहा है और जो वहाँ पर कॉन्टैक्ट नंबर में टाइप किया गया था वो यहाँ पर वैल्यू है। और जेंडर में यहाँ पर मेल आ रहा है क्योंकि यहाँ पर हमने मेल को चेक किया था, ठीक है। तो यहाँ पर ये जेंडर है और ये आपका यहाँ पर मेल आ रहा है, समझ गए होंगे आई थिंक, ठीक है। और बाकी यहाँ पर ये लास्ट में सबमिट की वैल्यू सबमिट आ रही है। तो इस तरह से यहाँ पर आपका जो फॉर्म है वो सबमिट होता है। अब यहाँ पर अगर हम प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का यूज़ करें, पीएचपी या पाइथन या किसी भी लैंग्वेज का, तो इस डेटा को हम एक डेटाबेस में स्टोर कर सकते हैं माई में, ठीक है। आ, वैसे तो यहाँ पर डेटा स्टोर करने के लिए हमें पीएचपी या किसी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को पढ़ना पड़ेगा, तभी हम डेटा स्टोर कर सकते हैं, जो कि O level में नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर फिलहाल तो हम आने वाले वीडियोस में जब web designing एंड प्रोग्रामिंग की सीरीज होगी तो उसमें हम देखेंगे कि वेबसाइट वगैरह कैसे बनाई जाती है, पीएच और डेटाबेस स्टोर कैसे होता है, वो सारी चीज़ें हम देखेंगे एडवांस लेवल में जब पढ़ेंगे। फिलहाल तो अभी आपके O level में जो है ये सिलेबस में नहीं है, ठीक है, प्रोग्रामिंग लैंग्वेज नहीं है। तो यहाँ पर हम फॉर्म को सिर्फ डिज़ाइन करना ही देखेंगे। हाँ, बाकी आपको नॉलेज के लिए यहाँ पर आपको हम दिखा देते हैं कि एक्चुअली में कैसे काम होता है, ठीक है। तो यहाँ पर हमारे पास जो है ओल्ड वेबसाइट में एक वेबसाइट है एन डी एस क्लासेस, और यहाँ पर ये new student dot P H P है। इसे हम रन नहीं कर सकते क्योंकि ये पी एच पी की फाइल है और पी एच पी जो कि प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है ये बिना सर्वर के रन नहीं होगी, ठीक है। तो इसका आपको सिर्फ कोड दिखा देते हैं। तो यहाँ पर आप कोड देख सकते हैं। ऊपर का आपका जो कोड है वो सारा बेसिक कोड है। यहाँ पर बात करते हैं, ये देखिए यहाँ पर आपका form tag ये ओपन हुआ है और लास्ट में यहाँ पर आप देखेंगे ये आपका form tag क्लोज हुआ है और बीच में यहाँ पर ये आपका पूरा फॉर्म है, ठीक है। और ये वही फॉर्म है जो हमने आपको थोड़ी देर पहले यहाँ पर दिखाया था, ये वाला, ठीक है। ये इसी फॉर्म की कोडिंग है, जो कि यहाँ पर सबसे पहले ब्रांच नेम, ठीक है, लेबल यहाँ पर एक बनाया गया है। तो यहाँ पर देखिए हमने जो है इसमें अपनी वाली फाइल में ये देखिए यहाँ पर हमने डायरेक्टली नेम लिख दिया, ठीक है, कोई लेबल वगैरह नहीं दिया, लेकिन आप चाहें तो उस नेम को एक लेबल के अंदर रख सकते हैं इस तरह से, ठीक है। तो फिलहाल यहाँ पर ये इसका कोड है यहाँ पर, ठीक है, और इसमें सेलेक्ट में ये ड्रॉप डाउन लिस्ट है, इसके बारे में अभी हम थोड़ी देर में आगे देखेंगे, ठीक है। यहाँ पर ये ऑप्शन दिए गए हैं। फिलहाल यहाँ पर आते हैं नेम पर डायरेक्ट, ठीक है। ऊपर आप यहाँ पर समझने की कोशिश ना करें, इसको जब अभी हम देख लेंगे तो समझ में आ जाएगा आपको, ठीक है। तो यहाँ पर ये नेम है और इनपुट यहाँ पर टाइप ये क्या है, टेक्स्ट है, नेम इसकी नेम मतलब यहाँ पर जो नेम इसका रखा गया वो नेम ही है। मैक्सिमम लेंथ मतलब आप इसमें कितना बड़ा नाम डाल सकते हैं और ये रिक्वायर्ड है कि नहीं है। और प्लेस होल्डर में यहाँ पर फुल नेम है, ठीक है। प्लेस होल्डर क्या होता है, तो यहाँ पर आप देखेंगे कि इसमें यहाँ पर फुल नेम ऑटोमेटिक लिख करके आ रहा है। जैसे ही यहाँ पर हम टाइप करना स्टार्ट करते हैं प्लेस होल्डर जो है वो हट जाता है, ठीक है। तो ये होता है प्लेस होल्डर जो यहाँ पर ये फुल नेम लिख के आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ कहाँ थे, हाँ यहाँ पर थे। तो इसमें यहाँ पर यही होता है, प्लेस होल्डर में आप जो लिखेंगे वो वहाँ पर आपको दिखाई देता है, ठीक है। फिलहाल तो ये नेम है और यहाँ पर फाइनली आपका ये पूरा कंप्लीट इस तरह से फॉर्म है। लास्ट में यहाँ पर ये देखिए सबमिट बटन है, बिल्कुल वैसे ही यहाँ पर टाइप सबमिट, नेम सबमिट और इसकी आईडी और वैल्यू, ठीक है। तो जैसे ही इस सबमिट बटन के ऊपर क्लिक होता है तो यहाँ पर फॉर्म में कुछ एट्रीब्यूट हमें यहाँ पर सेट करने होते हैं, यहाँ पर आप ऊपर देख सकते हैं, ठीक है। फॉर्म में यहाँ पर हमने मेथड इसका जो है वो पोस्ट दिया है, ठीक है। इसका फॉर्म का मेथड जो है वो क्या है, हमने पोस्ट दिया है। अब ये पोस्ट मेथड क्या होता है तो इसके बारे में अभी जस्ट हम देखेंगे। दो प्रकार के मेथड होते हैं, एक गेट मेथड होता है, दूसरा पोस्ट मेथड होता है, ठीक है। तो इन दोनों के बारे में अभी हम थोड़ी देर में देखेंगे। आईडी यहाँ पर हमने रजिस्टर दी है और इसका एक्शन दिया है। एक्शन क्या होता है इसको भी अभी हम देख लेंगे, ठीक है।
तो यहाँ पर जैसे ही सबमिट बटन पे क्लिक होता है तो सबमिट बटन पे क्लिक होने के बाद इसका जो एक्शन होता है, ठीक है, जहाँ पर भी एक्शन दिया गया होगा तो action is equal to double quote के अंदर कुछ नहीं लिखा गया है। इसका मतलब ये है कि इसका जो एक्शन है वो इसी पेज पर होगा, यानी कि सेल्फ, ठीक है। सेल्फ का मतलब कि यहाँ पर जो फॉर्म्स है, जो डिटेल जा रही हैं उसको स्टोर करने के लिए यानी रिसीव करने के लिए जो कोडिंग लिखी गई है वो इसी पेज में कहीं ना कहीं लिखी गई होगी, इसलिए यहाँ पर हमने जो है डबल कोट के अंदर ब्लैंक रखा है। तो इसका मतलब यही होता है कि इसका जो एक्शन होगा वो सेल्फ पेज पर होगा, ठीक है। और बाकी अगर कहीं दूसरे पेज पे हमने कोडिंग कर रखी होती तो उसका यहाँ पर सिंपली यूआरएल डाल देते, ठीक है, जो भी होता। फिलहाल तो इसकी कोडिंग यहीं पर आप देखेंगे, नीचे यहाँ पर बढ़ते हैं तो ये आप देख सकते हैं यहाँ पर ये पीएचपी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज की कोडिंग यहाँ पर लिखी गई है। तो जैसे ही वहाँ पर सबमिट बटन से सबमिट होता है फॉर्म, उसके बाद तुरंत यहाँ पर पीएचपी का प्रोग्राम रन होता है। और यहाँ पर सबसे पहले इफ फंक्शन जो होता है, ये प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, इसको आप समझने की कोशिश ना करें, बस आपको नॉलेज के लिए बता रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हमने इफ फंक्शन लगाया और हमने सबसे पहले चेक किया कि डॉलर पोस्ट सबमिट यानी सबमिट बटन जो है वो चेक हुआ कि नहीं, और अगर सबमिट बटन चेक हुआ है इसका मतलब कि वहाँ पर डेटा जो है वो आ रहा है, ठीक है, हमें रिसीव करना है। तो हमने सिंपली क्या किया, डॉलर पोस्ट बी नेम, यानी कि यहाँ पर हमने उसका जो ब्रांच नेम का रखा था वो बी नेम रखा था, तो बी नेम को हमने बी नेम के वेरिएबल में स्टोर कर लिया। इसी तरह से नेम को नेम के वेरिएबल में, क्लास को क्लास, ईमेल को ईमेल और कॉन्टैक्ट के कॉन्टैक्ट नंबर में, मतलब इस तरह से हमने सभी वेरिएबल में डेटा को स्टोर कर लिया और इस डेटा को हमने फाइनली अपने डेटाबेस में स्टोर कर लिया, ठीक है। यहाँ पर कुछ प्रोग्रामिंग और कुछ कोडिंग करने के बाद में तो ये चीज़ होती है, इस तरह से डेटा को रिसीव किया जाता है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर ये जो है आपका O level के सिलेबस में नहीं है प्रोग्रामिंग लैंग्वेज पीएचपी, तो इसके बारे में हम अगली किसी सीरीज़ में देखेंगे। अभी यहाँ पर हम कंटिन्यू करते हैं जो हम पढ़ रहे थे, इसको यहाँ पर हम बंद करते हैं। आपको एक आइडिया लग गया होगा कि जो फॉर्म का डेटा होता है वो कैसे रिसीव किया जाता है, ठीक है। अभी यहाँ पर ये डेटा कहीं भी नहीं रिसीव हो रहा, बस ये डेटा जो है वो ऑटोमेटिक यहाँ पर यूआरएल में सिर्फ जा रहा है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं यहाँ पर नोट्स में, और इतना आपको समझ में आ गया होगा। और उसके बाद यहाँ पर है द एक्शन एट्रीब्यूट. तो एक्शन के बारे में जस्ट हमने अभी भी देखा, एक्शन का मतलब होता है कि जब फॉर्म सबमिट हो तो उसका एक्शन क्या होना चाहिए, यानी कि वो डेटा कौन से पेज पर जाना चाहिए। तो वहाँ पर अभी अभी थोड़ी देर पहले आपको दिखाया था कि एक्शन उसका हमने क्या दिया था, is equal to double quote के अंदर ब्लैंक, मतलब कुछ नहीं दिया था। तो इसका मतलब क्या हो गया कि ये सेल्फ हो, यानी कि उसी पेज पर डेटा को रिसीव किया जाएगा, इसका मतलब ये होता है, ठीक है। तो यही होता है एक्शन एट्रीब्यूट, ठीक है। यहाँ पर आप डेफिनेशन पढ़ सकते हैं, बाकी इसको हमने डिटेल में आपको बता दिया है। और बाकी यहाँ पर अलग से भी पेज बनाए जाते हैं, जैसे हमने जो पीएचपी की कोडिंग की थी वहाँ पर उस पेज के ऊपर, वो कोडिंग अगर हम किसी दूसरे पेज पे करते तो उस पेज का मतलब फिर हमको वहाँ पर एक्शन में उस पेज का यूआरएल यानी लिंक देना पड़ता, सिंपल था, ठीक है। जैसे यहाँ पर आप नोट्स में देख सकते हैं कि यहाँ पर एक्शन पेज डॉट पीएचपी, ठीक है, यानी एक्शन पेज डॉट पीएचपी नाम का एक पेज बनाया गया है और उस पेज के अंदर कोडिंग लिखी गई है, तो इसलिए वहाँ पर इन्होंने एक्शन जो है वो एक्शन डॉट पीएचपी पे भेजा है। फिलहाल तो एक्शन जो है वो आपको समझ आ गया होगा कि हमें किस तरह से देना होता है। यहाँ पर आप देखेंगे फॉर्म में action attribute is equal to आप एक्शन कहाँ देना चाहते हैं, सेल्फ पेज होगा तो आपको वैल्यू नहीं रखनी है, ठीक है। और अगर किसी पेज पर देना चाहते हैं उसका एक्शन, यानी दूसरे पेज पर कोडिंग कर रखी है पीएचपी की, तो उसके लिए आपको यहाँ पर उस पेज का जो यूआरएल यानी नेम है वो आपको देना होगा, ठीक है। ये आपका एक्शन एट्रीब्यूट होता है। फिर यहाँ पर टारगेट एट्रीब्यूट के बारे में तो आपको अच्छे से पता है कि इसका यूज हम लिंक में भी करते हैं। तो लिंक में टारगेट का ब्लैंक का मतलब क्या होता है कि न्यू टैब पे ओपन होगा। तो उसी तरह से यहाँ पर है, अगर आपने यहाँ पर एक्शन दे रखा है, action dot action page dot P H P और यहाँ पर टारगेट ब्लैंक दे रखा है, तो आपका जब फॉर्म सबमिट होगा तो जैसे ही सबमिट होगा एक न्यू टैब पर action page dot P H P ये ओपन हो जाएगा। कहाँ पर? न्यू टैब पर। और अगर आपने टारगेट नहीं दिया है तो बाई डिफॉल्ट जो टारगेट होता है वो आपका सेल्फ होता है, तो वो उसी पेज के ऊपर यानी जहाँ पर आपने फॉर्म फिल किया है वहीं पर एक्शन डॉट पी एच पी मतलब action page dot P H P open हो जाएगा। तो ये तो आपको पता ही है टारगेट के बारे में। आगे बढ़ते हैं यहाँ पर, उसके बाद है द मेथड एट्रीब्यूट, ठीक है। तो यहाँ पर जो मेथड एट्रीब्यूट है इसके बारे में भी हमने बताया था कि मेथड जो होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं, एक होता है पोस्ट और दूसरा होता है गेट, ठीक है। तो हमने वो अभी जो थोड़ी देर पहले फॉर्म दिखाया था उसमें मेथड जो उसका था वो पोस्ट था, आपको याद होगा। मेथड कौन सा था? पोस्ट मेथड था, ठीक है। और दूसरा होता है गेट। तो इन दोनों में डिफरेंस क्या है और ये है क्या, इसको समझते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर बताया गया the method attribute specified the H T T P method get और post to be used when submitted the form data. इसका मतलब ये होता है कि अगर आप अपना मेथड फॉर्म का जो है वो गेट रखते हैं तो आपका जो डेटा होता है यानी जो सबमिट होता है वो डेटा आपको यूआरएल में भी दिखाई देता है, जैसा कि वहाँ पर आपको यहाँ पर आप देख सकते हैं। देखिए यहाँ पर हम चलते हैं, ये देख सकते हैं यहाँ पर अभी भी यूआरएल में ये डेटा दिखाई दे रहा है जो हमने सबमिट किया था, ठीक है। और यहाँ पर इसका जो फॉर्म का मेथड है वो आपका जो है वो क्या है, वो आपका पोस्ट है। पोस्ट इसलिए है क्योंकि जो कॉन्फिडेंशियल डेटा होता है वहाँ पर हम मेथड पोस्ट का यूज़ करते हैं, क्योंकि अगर मेथड पोस्ट नहीं होगा तो यूआरएल में आपको जो है वो दिखाई देने लगेगा कि आपने जो है वो क्या फिल किया है, ठीक है। मतलब यूआरएल में आपको दिखाई देने लगेगा। हालांकि यहाँ पर तो कोई मतलब नहीं है, यहाँ पर आप गेट रखें या पोस्ट रखें क्योंकि वही डिटेल जा रही है, लेकिन कुछ फॉर्म ऐसे होते हैं जहाँ पर हेडन फील्ड रखी जाती हैं, ठीक है। तो हेडन फील्ड जो होती हैं उनका भी अपना वैल्यू होता है, तो वहाँ पर हम पोस्ट मेथड का यूज़ करते हैं। नोट्स में यहाँ पर आप आगे देख सकते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर देखिए सबसे पहले गेट मेथड के बारे में बताया गया है। जो गेट मेथड होता है ये बाय डिफ़ॉल्ट गेट ही होता है, यानी कि अगर आप कोई भी मेथड नहीं लगाएंगे तो वहाँ पर आपका बाय डिफ़ॉल्ट जो मेथड होता है वो गेट होता है, ठीक है। इसको हम आपको प्रैक्टिकली दिखाते हैं तो बेटर समझ में आएगा। देखिए यहाँ पर हमने अभी फॉर्म में कोई भी मेथड नहीं दे रखा है, तो यहाँ पर आपका जो मेथड है वो बाय डिफ़ॉल्ट गेट है, जहाँ पर ये डेटा आपको दिखाई दे रहा है। अब यहाँ पर हम इसका मेथड जो है वो चेंज करते हैं, तो यहाँ पर method is equal to post, ठीक है। यहाँ पर मेथड इसका रखते हैं पोस्ट और इसको हमने किया सेव, ठीक है, इसको हमने किया सेव और यहाँ पर चलते हैं, इसको रिफ्रेश करेंगे। तो यहाँ पर इसको हम रिफ्रेश करेंगे, लेकिन यहाँ पर हमें जो है ये नेम और ये जो दिखाई दे रहा है इसे हमें यहाँ पर ये डिलीट करना होगा, ठीक है। तो इसको हम यहाँ पर सेलेक्ट करके डिलीट कर देंगे और फिर यहाँ पर एंटर करेंगे तो आपका ये फ्रेश फॉर्म खुला है। अब यहाँ पर हम डिटेल डालते हैं, जैसे यहाँ पर हमने डाला एच एच, ठीक है, नेम और कॉन्टैक्ट नंबर, फादर नेम में कुछ भी और कॉन्टैक्ट नंबर में यहाँ पर हमने कुछ भी डाला और यहाँ पर जेंडर मेल सेलेक्ट किया। अब यहाँ पर आप ध्यान देंगे जैसे ही यहाँ पर हम सबमिट बटन के ऊपर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर ये फॉर्म तो सबमिट हुआ, सारी डिटेल यहाँ से हट गई, लेकिन यहाँ पर यूआरएल में आपको यहाँ पर कुछ भी नहीं दिखाई देगा क्योंकि ये मेथड यहाँ पर कौन सा यूज हो रहा है, पोस्ट मेथड यूज हो रहा है। और यहाँ पर अगर हम गेट लगाएंगे, ठीक है, यहाँ पर हमने गेट लगाया और फिर चलते हैं यहाँ पर रिफ्रेश और इस यहाँ पर जो है इसे हमें रिफ्रेश करना होगा, कंटिन्यू, ठीक है। और अब यहाँ पर हम जो है नेम डालते हैं, फादर नेम डालते हैं और कॉन्टैक्ट नंबर डालते हैं और यहाँ पर अब की बार जो जेंडर है इसकी फीमेल लगा देते हैं और सबमिट करते हैं। तो अब यहाँ पर आप देखेंगे कि वो सारी डिटेल यहाँ पर आपको फिर से यूआरएल में दिखाई देने लगी जो आपने फिल की थी, ठीक है। तो ये मेथड होता है गेट और पोस्ट। गेट में क्या होता है, यूआरएल में वो डेटा आपका दिखाई देता है, पोस्ट में नहीं दिखाई देता है। और पोस्ट ही, हालांकि पोस्ट मेथड का ही सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है, कभी-कभी हमें गेट मेथड की भी ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। तो यहाँ पर गेट और पोस्ट के बारे में प्रैक्टिकली डिफरेंस क्या है वो हमने आपको बता दिया है। बाकी यहाँ पर आप नॉलेज के लिए पढ़ सकते हैं इसकी डेफिनेशन, ठीक है। यहाँ पर सारी चीज़ें बताई गई हैं। फिर उसके बाद यहाँ पर पोस्ट मेथड हमने बता दिया। फिर उसके बाद है नेम एट्रीब्यूट। तो नेम एट्रीब्यूट क्यों ज़रूरी है ये भी हमने आपको बता दिया। अगर आप नेम एट्रीब्यूट का यूज़ नहीं करते हैं, सपोज कीजिए यहाँ पर हमने जो मेथड है वो गेट लगा दिया, हालांकि गेट लगाने की कोई ज़रूरत नहीं क्योंकि बाय डिफ़ॉल्ट तो गेट मेथड ही होता है। तो इसको हमने डिलीट किया और सेव किया और चलते हैं यहाँ पर रिफ्रेश करेंगे, ठीक है। पहले तो इसको हम यहाँ से हटा देते हैं, इतना ही आपका डिलीट करना पड़ेगा हर बार, ठीक है, क्योंकि वो सबमिट हो जाता है। तो यहाँ पर हमने अब की बार एच एच और फादर नेम यहाँ पर डाला और कॉन्टैक्ट नंबर में यहाँ पर हमने मेल सेलेक्ट किया, सबमिट किया, ठीक है। तो ये डेटा आपको देखिए यहाँ पर दिखाई दे रहा है, सारा डेटा आ रहा है, ठीक है। नेम भी आ रहा है, फादर नेम भी आ रहा है, कॉन्टैक्ट नंबर यानी एम ओ मोबाइल नंबर आ रहा है, जेंडर भी आ रहा है, ठीक है। लेकिन अगर यहाँ पर हम नेम एट्रीब्यूट का यूज़ नहीं करते, पहले तो इसको यहाँ पर हम क्लीन कर देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हमने इतना कर दिया इसको क्लीन, ठीक है। और अब चलते हैं यहाँ पर, अगर यहाँ पर मान लेते हैं नेम यहाँ पर हमने जो है इसका नहीं दिया, फादर नेम यहाँ पर हमने इसका नेम दिया ही नहीं, ठीक है, एट्रीब्यूट ही हटा देते हैं इसमें से, मोबाइल नंबर से भी एट्रीब्यूट हटा देते हैं, मान लेते हैं दो से एट्रीब्यूट हटा दिया हमने, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए क्या होगा, अब इसको हम सेव करते हैं और चलते हैं यहाँ पर रिफ्रेश करेंगे तो यहाँ पर आपको कोई भी आउटपुट नज़र नहीं आएगा। लेकिन अब यहाँ पर हम नेम में डालते हैं, जैसे हमने डाला T T T, father name में यहाँ पर हमने डाला ई, ठीक है, और कॉन्टैक्ट नंबर में यहाँ पर हमने कुछ भी डाल दिया, और जेंडर में यहाँ पर हमने मेल सेलेक्ट किया, और जैसे ही यहाँ पर हम सबमिट करेंगे तो आपका जो डेटा है वो देखिए पूरा यहाँ पर नहीं मिलेगा, ठीक है। नेम यहाँ पर आपको मिल रहा है टी टी टी, लेकिन फादर नेम नहीं मिल रहा क्योंकि फादर नेम से हमने नेम हटा दिया था, उसका जो नेम एट्रीब्यूट था, और कॉन्टैक्ट नंबर से भी हटा दिया था, इसलिए नेम और कॉन्टैक्ट नहीं मिल रहे, आपको डायरेक्टली जो है वो जेंडर मिल रहा है यहाँ पर, समझ गए ना। तो ये ज़रूरी होता है नेम एट्रीब्यूट आपको यहाँ पर लगाना, ठीक है। वापस अगर हम लगा देंगे तो फिर से ये जो है सही हो जाएगा, ठीक है। इसको हमने सेव किया तो आपको पता चल गया होगा कि यहाँ पर नेम एट्रीब्यूट क्यों ज़रूरी होता है। फिर उसके बाद यहाँ पर है grouping form data with field set, ठीक है। तो आप चाहें तो फील्ड सेट का यूज़ करके आप जो है एक ग्रुप बना सकते हैं फॉर्म का। जैसे यहाँ पर अगर आप देखेंगे ब्राउज़र में तो यहाँ पर ये कोई ग्रुप मतलब ये सही नहीं लग रहा है, इसको थोड़ा सा बेटर बना सकते हैं। कैसे? फील्ड सेट का यूज़ करके, ठीक है। तो यहाँ पर हम फील्ड सेट जो है ये एक बॉर्डर दे देता है सिंपली, ठीक है। तो हम फॉर्म खुलने के बाद में तुरंत फील्ड सेट लगाएंगे और फॉर्म बंद होने के पहले यहाँ पर फील्ड सेट को बंद कर देंगे, ठीक है। चलिए यहाँ पर इसको हम लगाते हैं फॉर्म खुलने के बाद में यहाँ पर फील्ड सेट, और यहाँ पर चलते हैं लास्ट में, इसको हम कॉपी कर लेते हैं, ठीक है, कॉपी और फॉर्म के जस्ट पहले, ठीक है, इसको हमने पेस्ट किया और यहाँ पर हम फॉरवर्ड स्लैश लगा देंगे, सेव किया और अब चलते हैं यहाँ पर रिफ्रेश करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे कि यहाँ पर इसके चारों तरफ से जो है एक फील्ड सेट यानी बॉर्डर इस तरह से आपका आ जाता है, ठीक है। तो आप समझ गए होंगे। और बाकी इस बॉर्डर को हम कम भी कर सकते हैं, मतलब 50% कर सकते हैं या इसको साइज़ पर्टिकुलर दे सकते हैं, वो हम अभी देख लेंगे, ठीक है, या फिर अग-, अगले वीडियो में देख लेंगे, जो भी है देख लेंगे फिलहाल, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पर एक चीज़ और थी, वो था आपका लेजेंड, ठीक है। तो यहाँ पर ये लेजेंड भी आप दे सकते हैं। उसमें क्या होता है कि आपका जो है उसके ऊपर फॉर्म के ऊपर लिख के भी आ रहा होता है कि फॉर्म जो है वो किससे रिलेटेड है। फिलहाल तो इसको हम यहाँ पर कॉपी कर लेते हैं और आपको दिखाते हैं, ठीक है। सिंपली यहाँ पर आपको फील्ड सेट के नीचे यहाँ पर आपको लेजेंड लगाना होगा, बीच में यहाँ पर आप जो चाहें वो लिख सकते हैं, ठीक है। आप जो भी चाहें जिससे रिलेटेड फॉर्म है वो यहाँ पर आप लिख सकते हैं, ठीक है। जैसे पर्सनल इन्फॉर्मेशन, तो पर्सनल इन्फॉर्मेशन इसको हमने किया सेव और चलते हैं यहाँ पर रिफ्रेश करेंगे तो आप देखेंगे कि यहाँ पर ये इस तरह से फील्ड सेट आपका, सॉरी लेजेंड जो है वो आ रहा है फील्ड सेट की बॉर्डर पे, ठीक है। तो आप समझ गए होंगे कि एक बेसिक फॉर्म क्या होता है और ये सारी चीज़ें क्या होती हैं। आगे बढ़ते हैं इसमें और देखते हैं इसमें कुछ बाकी है। बाकी तो वैसे बहुत कुछ है, लेकिन धीरे धीरे चीज़ें देख रहे हैं हम, बेसिक से पढ़ रहे हैं पूरा कंप्लीट, ठीक है। तो यहाँ पर HTML form element जिसमें इनपुट के बारे में बताया गया, तो ये तो एक बार फिर से थोड़ा सा रिपीट किया गया है, ठीक है। इनपुट में क्या होता है कि इनपुट में आप यहाँ पर उसका टाइप टेक्स्ट रखते हैं, रेडियो बटन रखते हैं, पासवर्ड रखते हैं, ईमेल रखते हैं, क्या लेना चाहते हैं वो यहाँ पर आप सेट करते हैं, उस हिसाब से आपकी वो फील्ड जनरेट होती है। इनपुट तो एक हो गया। दूसरा यहाँ पर होता है सेलेक्ट एलिमेंट, ठीक है। जो सेलेक्ट एलिमेंट होता है वो ड्रॉप डाउन लिस्ट क्रिएट करता है। इस तरह से ड्रॉप डाउन लिस्ट क्या होती है अभी आप देख लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर ड्रॉप डाउन लिस्ट अगर आपको बनानी है तो वो कैसे बनाएंगे, चलिए इसको हम कॉपी कर लेते हैं और आपको डायरेक्टली जो है वहाँ पर समझा देते हैं, ठीक है, वरना टाइप करने में टाइम लगेगा। तो यहाँ पर सबमिट बटन के ऊपर जेंडर के नीचे, ठीक है, यहाँ पर इसको हम करते हैं पेस्ट। यहाँ पर हमने इसको कर दिया पेस्ट, ठीक है। और इसमें साइज अभी थोड़ी देर के लिए हम हटा देते हैं, साइज हटा दिया और इनको यहाँ पर एंटर करते हैं ऑप्शन को। एक ऑप्शन हो गया, दो ऑप्शन हो गए, तीन हो गए। तो ये देखिए यहाँ पर हमने सेलेक्ट लगा दिया, ठीक है। सेलेक्ट में क्या होता है कि ये ड्रॉप डाउन लिस्ट बनाता है। तो यहाँ पर हमने सिंपली क्या किया, सेलेक्ट टैग ओपन किया और लास्ट में यहाँ पर क्लोज कर दिया, ठीक है। और सेलेक्ट में यहाँ पर हमें सेट करना होता है कि इसका नेम क्या है, यानी इसे पहचाना कैसे जाए। जैसे यहाँ पर हमने इसका नेम जेंडर रखा था ना, उसी तरह से यहाँ पर इसका नेम कार्स रखा गया। और फिर उसके बाद यहाँ पर हमें ऑप्शन देने होते हैं, ठीक है। ऑप्शन यानी आप ड्रॉप डाउन लिस्ट में कितने ऑप्शन रखना चाहते हैं। जैसे आपको पता होगा कई सारी ड्रॉप डाउन लिस्ट होती हैं, जैसे वहाँ पर आप स्टेट सेलेक्ट करते हैं, कंट्री सेलेक्ट करते हैं। जैसे आप क्लिक करते हैं आपके सामने पूरी एक लिस्ट आ जाती है जिसमें सारी कंट्रियाँ होती हैं, उसमें से आप कोई भी एक कंट्री सेलेक्ट कर लेते हैं। तो वो ड्रॉप डाउन लिस्ट इसी तरह से क्रिएट की जाती है। और यहाँ पर आप नेम्स की जगह यहाँ पर कंट्री रख दें और यहाँ पर आपको कंट्री के नेम डालने होते हैं और सारे ऑप्शन यहाँ पर आपको उतने बनाने होंगे जितने यहाँ पर आप रखना चाहेंगे ड्रॉप डाउन लिस्ट में, ठीक है। तो यहाँ पर सिंपली क्या किया गया है कि सेलेक्ट टैग ओपन क्लोज, फिर उसके बाद यहाँ पर ऑप्शन टैग ओपन है और लास्ट में ये क्लोज है। बीच में यहाँ पर आपका कंटेंट लिखा है जो आपको ब्राउजर पे दिखाई देगा और ये उसकी वैल्यू है। जैसा कि आपको पता है कि यहाँ पर मेल को टिक करने पर मेल वैल्यू जाती है, फीमेल को टिक करने पर फीमेल वैल्यू जाती है।
इसी तरह से इस ड्रॉप डाउन लिस्ट में आप जो भी कार यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे तो उसकी जो भी वैल्यू दी गई होगी वो वैल्यू ये जा कर के कहाँ स्टोर हो जाती है, कार्स में, ठीक है। यहाँ पर जो नेम है इसमें कार्स में ये वैल्यू स्टोर हो जाती है। चलिए इसको यहाँ पर हम सेव करते हैं और आपको इसको प्रैक्टिकली दिखाते हैं। सेव किया और यहाँ पर रिफ्रेश, तो आप देखेंगे कि यहाँ पर ये वैल्यू इस तरह से मतलब यहाँ पर ड्रॉप डाउन लिस्ट आपकी बन जाती है, ठीक है। तो जैसे यहाँ पर हमने सेलेक्ट किया ऑडी, ठीक है, तो जैसे ही हमने ऑडी सेलेक्ट किया तो ये ऑडी सेलेक्ट हो गया। यहाँ पर हम नेम में डालते हैं, जैसे यहाँ पर हमने डाल दिया जी जी, फादर नेम में एफ एफ, कॉन्टैक्ट नंबर में यहाँ पर कुछ भी, और मेल, और यहाँ पर हमने ऑडी भी सेलेक्ट कर लिया। और जैसे यहाँ पर हम सबमिट बटन पर क्लिक करेंगे तो आप ऊपर देखेंगे कि यहाँ पर वो सारी डिटेल आ गई, नेम जी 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 जो हमने डाला था, एफ नेम में एफ एफ, ठीक है, और मोबाइल नंबर में यहाँ पर जेंडर हो गया, और यहाँ पर आप देखिए कार्स में बता रहा है कि ऑडी, ठीक है, ये आपका ये भी आ चुका है जो यहाँ पर आपने सेलेक्ट किया था। तो इस तरह से हम ड्रॉप डाउन लिस्ट बनाते हैं। अब बाकी इस फॉर्म को हम स्टाइलिश भी बना सकते हैं, उसको हम सी एस एस के थ्रू बनाएंगे जो कि आगे पढ़ेंगे। फिर यहाँ पर एक एट्रीब्यूट आपका है साइज एट्रीब्यूट, इसको भी देख लेते हैं इससे क्या होता है। तो साइज एट्रीब्यूट मीन्स होता है कि यहाँ पर देखिए जो है आपका अभी करंट टाइम में क्या है, यहाँ पर एक सेकेंड, ये आपका अभी करंट टाइम में ड्रॉप डाउन लिस्ट है, लेकिन आप चाहते हैं स्क्रॉल लिस्ट आए, यानी स्क्रॉल कर सकें, तो उसके लिए यहाँ पर आप सेट कर सकते हैं इसी में साइज थ्री, और इसको हमने किया सेव, और यहाँ पर इसको रिफ्रेश करते हैं तो आप देखेंगे कि इस तरह से स्क्रॉल यहाँ पर आ जाएगा, स्क्रॉल बार, और फिर यहाँ पर आप कुछ भी यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। देखिए, ठीक है, जो भी आप सेलेक्ट करेंगे वो आपका सेलेक्ट रहेगा, सबमिट करने पर वो डेटा सबमिट हो जाएगा। और वहाँ पर साइज थ्री का मतलब था कि आपके सामने यहाँ पर तीन सेलेक्ट तीन ऑप्शन दिखाई देंगे, ठीक है, ड्रॉप डाउन में आपको तीन ऑप्शन दिखाई देंगे। यहाँ पर अगर आप यहाँ पर इसका साइज बढ़ा देते हैं, चार कर देते हैं, फोर कर दिया हमने, इसको सेव किया और अब रिफ्रेश करते हैं तो आप देखेंगे कि यहाँ पर ये चार आपको दिखाई दे रहे हैं, ठीक है, चारों ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं। तो जो भी है, अगर आप साइज़ नहीं डालते हैं तो आपके सामने ड्रॉप डाउन लिस्ट होगी, और अगर आप साइज़ डालते हैं तो आपके सामने स्क्रॉल लिस्ट होगी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। उसके बाद है अलाउ मल्टीपल सिलेक्शन। जैसा कि आपको पता है कि यहाँ पर हम सिर्फ एक ही को सेलेक्ट कर सकते हैं, सिर्फ देखिए यहाँ पर एक, और अगर हम चाहें कंट्रोल के साथ इसको दूसरा सेलेक्ट करने की कोशिश करें तो नहीं होगा, या फिर एक को सेलेक्ट करें और इस माउस को क्लिक को दबाए रख करके नीचे खींचे तब भी ये मतलब दूसरा सेलेक्ट नहीं हो रहा है। अगर आप मल्टीपल सेलेक्ट करना चाहते हैं तो उसके लिए सिंपली आपको यहाँ पर एक मल्टीपल एट्रीब्यूट यूज कर लेना है। तो इसको यहाँ से हम कॉपी कर लेते हैं और चलते हैं यहाँ पर इसी के आगे से पेस्ट कर देंगे। तो अब क्या होगा कि इस लिस्ट में से हम मल्टीपल सेलेक्ट कर सकते हैं। तो इसको हमने सेव किया और यहाँ पर रिफ्रेश, तो आप देखेंगे कि एक को क्लिक किया और कंट्रोल के साथ दूसरा, तीसरा, चौथा, आप चारों सेलेक्ट कर सकते हैं, या फिर आप इस तरह से भी सेलेक्ट कर सकते हैं क्लिक को ड्रैग करके, यानी क्लिक दबा करके ड्रैग करके भी सेलेक्ट कर सकते हैं। तो आप समझ गए होंगे कि यहाँ पर मल्टीपल और साइज का क्या मतलब है, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं यहाँ पर, उसके बाद है टेक्स्ट एरिया। टेक्स्ट एरिया में क्या होता है कि आपको एक टेक्स्ट एरिया मिल जाएगी। उसके लिए यहाँ पर आपको टेक्स्ट एरिया टैग इस तरह से यूज करना है। टेक्स्ट एरिया नेम, उसका नेम आपको सेट ही करना पड़ेगा, ठीक है। नेम मैसेज रख सकते हैं, टेक्स्ट एरिया कुछ भी रख सकते हैं। और फिर आपको बताना होगा कि उसमें आपको कितने रो और कितने कॉलम चाहिए। कॉलम का मतलब कितने, एक लाइन में कितने अक्षर लिखेगा, तो एक लाइन में तीस अक्षर लिखेगा, तीस कैरेक्टर आपके लिखेगा, वो होता है कॉलम। और रो का मतलब टेन रो है, तो यानी कि आपके दस लाइनें उस टेक्स्ट एरिया बॉक्स में लिखेंगी, ठीक है। चलिए इसको भी देख लेते हैं। तो यहाँ पर हमने सिंपली इसको कर लिया यहाँ से कॉपी और चलते हैं यहाँ पर डायरेक्टली इसको पेस्ट करते हैं। कहाँ पर, इसी के नीचे यहाँ पर हमने पेस्ट किया और हमें टेक्स्ट एरिया जो है वो क्लोज भी करना होगा, तो यहाँ पर हम क्लोज कर देते हैं टेक्स्ट एरिया। यहाँ पर फॉरवर्ड स्लैश लगेगा आपका, ठीक है, फॉरवर्ड स्लैश, और इसको हमने किया सेव। और अब चलते हैं यहाँ पर रिफ्रेश करेंगे तो आप देखेंगे कि यहाँ पर एक टेक्स्ट एरिया भी आ चुका है, लेकिन ये इस तरह से आ रहा है क्योंकि यहाँ पर हमने बी आर टैग नहीं दिया है। जैसा कि आपको पता है कि यहाँ पर इनपुट हो गया, सेलेक्ट हो गया या सबमिट बटन हो गया, सबमिट बटन भी तो इनपुट ही टैग है, यानी इनपुट टैग ही आपका है, ठीक है। तो ये जो होते हैं ये इनलाइन होते हैं। इनलाइन की मतलब ये ब्लॉक एलिमेंट नहीं होते। ब्लॉक एलिमेंट क्या होता है कि एक एलिमेंट अगर आप यूज करते हैं तो वो पूरी विथ आगे की कवर कर लेता है, लेकिन इनलाइन एलिमेंट क्या होते हैं कि एक ही लाइन में कई सारे एलिमेंट आ जाते हैं, ठीक है। ये हमने डिटेल में बताया था पिछले वीडियोस में इनलाइन एलिमेंट और ब्लॉक एलिमेंट के बारे में, ठीक है। तो यहाँ पर टेक्स्ट एरिया हो गया, इनपुट हो गया, सेलेक्ट हो गया, ये सब आपके क्या हैं, इनलाइन एलिमेंट होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हमें बी आर देना होगा, तो इसके ड्रॉप डाउन के बाद यहाँ पर हम बी आर टैग दे देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम जो है बी आर और इसको हमने किया सेव, और यहाँ पर टेक्स्ट एरिया के बाद में भी एक बी आर दे देते हैं, बी आर, और इसको भी हमने किया सेव, ठीक है। और आप चलते हैं यहाँ पर रिफ्रेश करेंगे तो आप देखेंगे कि अभी ये पूरा सही से आ रहा है, ठीक है। और यहाँ पर आप जो भी मैसेज टाइप करेंगे सबमिट करने पर वो डिटेल आपकी सबमिट हो जाएगी, ठीक है। और यहाँ पर देखिए हमने केवल यहाँ पर टेक्स्ट एरिया में डाल करके केवल सबमिट किया था तो वही केवल सबमिट हुआ। हालांकि पूरा फॉर्म सबमिट हुआ है लेकिन नेम की कोई भी वैल्यू नहीं है, फादर नेम की भी कोई वैल्यू नहीं है, मोबाइल नंबर की भी कोई वैल्यू नहीं है, जेंडर की जो है वो फीमेल है क्योंकि फीमेल जो है वो ऑटो चेक्ड है, यानी अपने आप चेक्ड है। और फिर उसके बाद यहाँ पर बात करें मैसेजेस की, तो मैसेजेस में यहाँ पर देखिए जो हमने लिखा था वो यहाँ पर आपके सामने आ रहा है। और यहाँ पर हमने इसमें से कोई भी सिलेक्शन नहीं किया था, इस वजह से इसमें भी कोई भी सिलेक्शन नहीं था, तो आप समझ गए होंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर ये आपका हो गया टेक्स्ट एरिया, आप लगा सकते हैं। कॉलम और रो का मतलब भी समझ में आ गया। कॉलम का मतलब कि कितने कैरेक्टर लिखेंगे एक लाइन में, और रो का मतलब कि कितनी लाइनें आप लिखना चाहते हैं, मतलब टेक्स्ट एरिया कितना बनाना चाहते हैं। और बाकी आप उस टेक्स्ट एरिया के विथ और हाइट भी सेट कर सकते हैं स्टाइल एट्रीब्यूट का यूज करके, जो कि आपको अच्छे से पता है, ठीक है। फिर बात करते हैं यहाँ पर बटन एलिमेंट की। तो बटन जो है ये अलग चीज़ है, आ, इसको हम कॉपी करते हैं यहाँ से, ठीक है। बटन मतलब आप कहीं भी एक बटन दे सकते हैं, कहीं भी दे सकते हैं आप, कोई ज़रूरी नहीं कि इसको फॉर्म के अंदर ही दें, बटन को हम फॉर्म के बाहर भी दे सकते हैं, ठीक है, क्योंकि बटन ये इसीलिए होते हैं। यहाँ पर जो ये सबमिट बटन है ये अलग चीज़ है, ठीक है। सबमिट बटन जो है वो इनपुट टैग के जरिए बनाई जाती है, टाइप सबमिट हमें करना होता है, तो ये आपकी सबमिट बटन होती है। लेकिन ये वाली जो बटन है ये अलग है, इस बटन को आप कहीं भी यूज़ कर सकते हैं बिना फॉर्म एलिमेंट के, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए हमने बटन लगाया, टाइप क्या है, बटन है। ऑन क्लिक पर यहाँ पर एक अलर्ट मैसेज जो है वो आना चाहिए इस तरह से, ठीक है। तो यहाँ पर हमने लगा दिया ऑन क्लिक। इसके बारे में हम देख चुके हैं, बटन के बारे में हमने पढ़ा था पिछले वीडियोस में, याद नहीं आ रहा कौन से वीडियो में पढ़ा था, लेकिन फिलहाल पढ़ा था, ठीक है। तो on click is equal to alert, और अलर्ट में यहाँ पर हमने एक फंक्शन, मतलब अलर्ट जो है ये फंक्शन है, और यहाँ पर हमने हेलो वर्ल्ड टाइप कर दिया बीच में, ठीक है। और इसको हमने किया सेव, और अब चलते हैं यहाँ पर रिफ्रेश करेंगे तो यहाँ पर आपको एक बटन मिल जाएगी क्लिक मी, और क्लिक मी इसलिए लिख के आ रहा है क्योंकि यहाँ पर हमने क्लिक मी लिखा था। आप कुछ भी लिख सकते हैं, मैसेज भी यहाँ पर आप कुछ भी लिख सकते हैं। तो यहाँ पर जैसा कि बताया कि ऑन क्लिक, यानी जब इस बटन पे क्लिक होगा तो ये अलर्ट देगा हेलो वर्ल्ड का, ठीक है, एक मैसेज का। कहाँ पर देगा देखिए, जैसे यहाँ पर हमने क्लिक मी पे क्लिक किया तो ऑटोमेटिक यहाँ पर ऊपर एक मैसेज आ रहा है हेलो वर्ल्ड का, ठीक है। ये जावा स्क्रिप्ट है यहाँ पर जावास्क्रिप्ट इस तरह से यूज़ कर ली गई है, एक छोटा सा फंक्शन है उसका अलर्ट का, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पर बटन भी आपका क्लियर हो गया। और फिर उसके बाद यहाँ पर आपका है H T M L five form element. तो H T M L five form element, इसका मतलब ये है कि जो ये आगे H T M L five में कुछ फॉर्म एलिमेंट नए इंक्लूड किए गए, इंट्रोड्यूस किए गए हैं, उनके बारे में हम अगली वीडियो में देखेंगे, जो कि ये एच टी एम एल फोर या H T M L four point one पे काम नहीं करते हैं, ठीक है। ये सिर्फ एच टी एम एल फाइव पे काम करते हैं और जो हम यहाँ पर सीख रहे हैं वो एच टी एम एल फाइव ही है एक्चुअली, ठीक है। फाइव का मतलब क्या, अभी करंट टाइम में हम एच टी एम एल पे काम करते हैं तो एच टी एम एल फाइव पे ही कर रहे हैं क्योंकि लेटेस्ट वर्जन है, ठीक है। बाकी जो अभी है, कुछ चीज़ें ऐसी हैं कि जो फोर को भी सपोर्ट करती हैं, कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो सिर्फ फाइव को ही सपोर्ट करती हैं। जैसे अभी तक जो हमने एच टी एम एल फॉर्म के एलिमेंट देखे थे वो फोर को भी सपोर्ट करते हैं और आगे जो यहाँ पर हम देखेंगे वो सिर्फ एच टी एम एल फाइव को ही सपोर्ट करते हैं, ठीक है। चलिए, तो इस यहाँ पर इस टॉपिक से हम अगले वीडियो में कंटिन्यू करेंगे। तो इस वीडियो में इतना ही रखते हैं, मिलते हैं अगली वीडियो में। Okay, so thanks for watching this video.